बॉलिवुड और टीवी के कई कलाकार एसे हैं जिन पर साल 2021 कहर बन कर टूटा है और उन्होंने किसी अपने को खोया है। इंडस्ट्री में कई सितारों को इस साल अपने पेरेंट्स के खोने का दर्द जहिलना पड़ा है। इस साल कई और स्टार्स ऐसे रहे जिन्होंने अपने पेरेंट्स का निधन देखा। आईए बताते हैं आपको इनके बारे में। जोज को गहरा दुख पहुँचा है। आनन्द एल रॉय इस सितंबर की सुभा शामक की मा पूरण एन डावर का निधन हो गया है। शामक की मा ने 99 साल की थी और वो लंबे वक्त से बीमार चल रही थी। चंकी पांडे एक्टर चंकी पांडे ने भी इसी साल अपनी मा को खोया है। शेखर सुमान एक्टर शेखर सुमान की मा का निधन भी इसी साल हुआ। जून के महिने में शेखर की मा का निधन हुआ था जिसकी जानकारी खुद उन्होंने सोशल मीडिया पर दी थी। अनु मलिक सिंगर अनु मलिक ने भी इसी साल अपनी मा को खोया। उनकी मा और दिवंगत संगीतकार सरदार मलिक के पतनी बिलकिस ने 25 जुलाई के दिन दुनिया को अलविदा कहा। अनु की मा ने 86 वर्ष की उम्र में अंतिम सांस ली। हिना खान टीवी और बॉलिवुट की मश्यूर अदाकारा हिना खान ने इस साल अपने पता को खोया। बीस अप्रैल को उनके पता ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। काडियक अरेस्ट के चलते हिना के पता का निधन हुआ था। हिना अपने पता से बेहत प्यार करती थी। गौहर खान ने भी अपने पता को इस साल को दिया। पाँच मार्च को उनके पता जफर ए हमद ने अपनी आखरी सांस ली। गौहर के पता लंबे समय से विमार थे। राम कपूर पर भी दुखों का पहाड तब तूटा जब उनके पिता ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। राम कपूर के पिता के निधन के बाद अमूल ने उन्हें सोचल मीडिया पर ट्रिब्यूट भी दिया था। झाल झाल